हेलो दोस्तों, मैं Tara आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल khanapinadotcom पे। दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं लाल मिर्च का achar, जिसे आज में बिल्कुल भी मेहनत नहीं होगी और आप इसे बहुत ही फटाफट से बना के तैयार करेंगे। और आप सब्जियां ना हो तो इस achar के साथ आप रोटियों का मज़ा ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करें।
दोस्तों आज हम बनाएंगे लाल मिर्ची का achar, जिसके लिए मैंने इस प्रकार से लाल मिर्ची ली है। देखिए, इसे हमें अच्छी से साफ करके सुखा के कपड़े से पोंछ के इसे हमें कट कर लेना है। ये छोटी साइज की होगी तो हमें 2 साइज में कट करनी है, अगर बड़ी होगी तो 3 में। मैं देखिए आपको दिखाती हूँ, मैंने कट करके रखी है। इस प्रकार से आपको मिर्चियों को कट कर लेना है। ये देखिए, हमें इसके बीज वीज कुछ भी नहीं निकालना है, इसी प्रकार से इसे कट कर लेना है। 2 या 3 पार्ट में इसे कट कर लेंगे। अब इसे हम सारे मसाले इसमें ऐड करेंगे। मैं आपको एक बात बता देती हूँ, आपको अगर कोई भी मसाले ऐसे हैं जो भून के लिए जाते हैं, आप उसे भून के भी ले सकते हैं। हमें इसमें कोई मसाले, मैंने इसमें कोई भी मसालों को भून के नहीं लिया है, सबको इसी प्रकार लेना है। चलिए मैं आपको बताती हूँ। ये मैंने ली है पीली वाली सरसों, जिसको मैंने दरदरा से इसे पीस लिया है मिक्सी में। इसे हम 1 बड़ा चम्मच इसमें ऐड करेंगे। इसके बाद मैं लूँगी अमचूर पाउडर, ये भी मैं एक से एक और थोड़ा सा और ऐड करूंगी। आप मिर्ची जिस हिसाब से हो आप उस हिसाब से ले सकते हैं। देखिए अमचूर है, इसे ड्राई मैंगो पाउडर भी बोलते हैं। अब मैं यूज़ करूंगी पिसी हुई राई, ये महीन वाली राई है, इसे मैं 4 चम्मच के करीब यूज़ करूंगी। ये देखिए पूरी ये 4 चम्मच है, मैंने 4 चम्मच इसमें राई ऐड की है। इसे भी मैंने मिक्सी में दरदरा पीस लिया है अच्छे से। नमक आप अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। मिर्चियों में नमक वैसे तो पूरा ही चाहिए, नहीं तो हमारी मिर्चियां खराब हो जाएंगी। मैंने इसी चम्मच के मेजर से 4 चम्मच मैंने नमक के लिए है। देखिए ये 4 ही चम्मच नमक के होंगे। मिर्ची आपकी तीखी है, कम तीखी है, ज़्यादा तीखी है, वो हमें आप टेस्ट कर सकते हैं, मगर मिर्चियों में नमक पूरा जाएगा। 4 चम्मच हमने नमक ऐड किए हैं। आप टेस्ट करके आप इसमें नमक ऊपर से और ऐड कर सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है। अब हम 1 चम्मच काला नमक ऐड करेंगे। इसी के साथ अब हम 1 चम्मच ये काला जीरा है, जिसे कलौंजी भी बोलते हैं, बस ये हमें ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, इसे भी हम मिक्स कर देंगे। इसी के साथ मैंने आधी चम्मच हींग ली है। हींग की अगर खुशबू ज़्यादा हो, तेज अच्छी वाली हींग हो आपके पास, तो उसे आप आधी चम्मच ही यूज़ कीजिए। अभी 1 चम्मच मैं भुना हुआ जीरा ऐड कर रही हूँ। अब मैं यूज़ कर रही हूँ सौंफ, ये भी मैंने भुनी नहीं है, कच्ची मैंने मिक्सी में इस तरह से पीस ली है। देखिए दरदरी सी सौंफ भी आपको दिखाई दे रही है और उसे पाउडर भी है। इसे मैं 2 चम्मच ऐड करूँगी।
अब इसके साथ अब मैं ऐड करूंगी इसमें थोड़ा सा तेल। ये भी मैं 2 ही चम्मच के करीब ऐड करूंगी, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये हमने 1 चम्मच ऐड किया है। आप पहले सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे, के बाद ही आप देखेंगे आपको ज़रूरत लगी तो आप और ऐड करेंगे, नहीं तो ये 2 चम्मच पहले हम डाल के इसे चेक कर लेते हैं। अब हम सभी मिर्चियों में सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने सरसों का तेल ऐड किया है। achar में फ्रेंड्स सरसों का ही तेल जाता है। आप चाहें तो इसे गर्म करके इसे ठंडा कर लें और इसी में हींग डाल लें, उसके बाद आप इसे यूज़ कर सकते हैं। मगर मैंने इसे कोई भी चीज़ को मैंने न तो भुना है और न गर्म किया है। हम इसी प्रकार से इसमें मिर्चियाँ बनाएंगे। हम हमेशा इसी तरह मिर्चियाँ बनाते हैं और ये बहुत ही टेस्टी लगता है। और आप जिस इसे कट करके जो मिर्चियाँ बना रहे हैं ना फ्रेंड्स, इससे आपकी मिर्ची वेस्ट भी नहीं होगी। और आप जब किसी को सर्व करेंगे, आप किसी को भी अगर अच्छी लगे तो आप एक दोबारा मांगे तो आप 2 भी दे सकते हैं, मगर आपकी इसमें वेस्टेज नहीं होगी मिर्ची। इसमें मसाले थोड़े से दिखने चाहिए, थोड़े से देखिए इस प्रकार से इसमें मसाले रहेंगे। जब हम इसे धूप दिखाएंगे, ये देखिए हमने 1 चम्मच इसमें तेल और ऐड करना पड़ेगा। थोड़े से हमारे मसाले ड्राई हैं, हम 1 चम्मच तेल और ऐड कर लेते हैं और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस हमें इतना ही तेल इसमें अभी डालना है। अब इसे हम, जैसे मैंने आज इसे बनाया है, मैं इसे कवर करके इसे आज ऐसे ही रख दूंगी। कल मैं इसे धूप दिखाऊंगी, 3 से 4 घंटे के लिए मैं इसे धूप दिखाऊंगी। हमें इसे ज़्यादा धूप नहीं दिखाना है। डेली हमें 2 से 3 दिन इसे 4 घंटे के लिए धूप दिखाना है। अगर ज़्यादा हम धूप दिखाएंगे तो हमारी मिर्चियाँ पूरी सूख जाएगी, इसीलिए हमें इसे ज़्यादा भी धूप में नहीं रखना है। 2 से 3 घंटे मैं कल इसे धूप दिखाऊंगी। अब बस इसी प्रकार से अब हमारी मिर्ची एकदम तैयार है। अब इसे कवर करके रख देंगे और कल हम इसे धूप दिखा देंगे। धूप दिखाने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी। फ्रेंड्स, मेरी ये आधा किलो मिर्ची है। मैंने आधा किलो मिर्ची में ये मसाले ऐड किए हैं। आप जितनी चाहे मिर्ची ले सकते हैं। आप 1 किलो लें तो ये मसाले को डबल कर दें। मैंने 2 चम्मच के करीब जो चीज़ ऐड किया है, आप उसे 4 चम्मच हिसाब से ले सकते हैं। इसी मेजरमेंट से लेंगे तो आपकी मिर्ची एकदम परफेक्ट बनके तैयार होगी।
देखिए दोस्तों, हमारा मिर्ची का achar हमने 2 से 3 दिन इसे धूप दिया, इस प्रकार से हो गया है। अब हम इसमें 1 चम्मच तेल ऐड कर देंगे। देखिए मैंने एक चम्मच के करीब इसमें तेल ऐड किया है। ज़रूरत लगेगी तो थोड़ा सा हम और ऐड करेंगे। चलिए 1 चम्मच और ऐड कर लेते हैं हल्का सा। बस हमें इसमें ज़्यादा तेल का यूज़ नहीं करना है। अभी मसाले हैं, देख रहे हैं आप कितना बढ़िया मसाला हमारा बन गया है। और 1 चम्मच तेल और ऐड करेंगे। हमने 1 चम्मच तेल और ले लिया है।
2 चम्मच हमें तेल ऐड कर देना है। बस इतना ही हमें तेल इसमें यूज़ करना है, हम ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अब एक दिन इसे धूप दिखा के हमें इसे बरनी में रख देना है। देखिए 10 से 15 दिन में हमारा achar इस प्रकार से बन जाएगा। ये 15 दिन के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ। हमारा achar एकदम बढ़िया बन के तैयार है। आप इसे रोटी के साथ खाइए, मटरी के साथ खाइए, किसी भी चीज़ के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगेगा। और दोस्तों, आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगले वीडियो का इंतज़ार कीजिए, फिर हम हाजिर होंगे एक चटपटी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए लेते हैं break. Tata, bye bye, take care.